हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं बिना तेल बिना घी के बने हुए चावल के फरे। इसको बनाना बहुत आसान है। यहाँ पर हमने ले ली है उड़द की दाल और चने की दाल। तो आप चाहें तो चने की दाल से बना सकते हैं और आप चाहें तो सिर्फ उड़द की दाल से भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने दोनों दालों को मिक्स करके बनाया है। हमने रात भर दाल को भिगो दिया था और सुबह हमने दाल को साफ़ कर लिया है, धो के साफ़ कर लिया है। उड़द की दाल को भी हमने साफ़ कर लिया, छिलका इसका हटा दिया है और चने की दाल को भी हमने साफ़ कर लिया है। और अब हम इसको पीस लेंगे। तो हम इसको मिक्सी जार में डालेंगे। दोनों दाल को एक साथ ही डालेंगे, हम अलग-अलग नहीं पीसेंगे, क्योंकि ये जो हम फरे बनाएंगे तो मिक्स दाल के ही बनाएंगे, तो इसलिए हम दोनों दाल एक साथ मिलाकर पीस लेंगे। और इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, तीन से चार तो हम हरी मिर्च डाल देंगे। और यहाँ पर हम थोड़ा सा लहसुन भी लेंगे, तो चार से छः कलियाँ हमने लहसुन की ले ली हैं। और अदरक का एक छोटा टुकड़ा भी हम लेंगे, अदरक भी हम डाल देंगे ताकि ये साथ में पिस जाएगी। दाल के साथ ही हम इसको भी पीस लेंगे, छोटे टुकड़े करके हम डाल देंगे ताकि ये हमारी जो अदरक है अच्छे से महीन पीस जाए। तो इसको अब हम पीस लेंगे। पीसने के बाद ये हमारा बढ़िया सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। थोड़ा सा पानी भी हम इसमें ऐड कर लेंगे, नहीं तो ये दाल हमारी मोटी-मोटी रह जाएगी, अच्छे से नहीं पिसेगी। और इसको हमने पीस लिया है, तो कुछ इस तरह से आपको पीसना है, बहुत महीन नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रखना है। तो हमने थोड़ा मोटा ही करके इसको पीस लिया है। और अब हम इसको निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले में हम डालेंगे हींग, हम ज़रूर डालेंगे दोस्तों, हींग आप ज़रूर डालिएगा क्योंकि उड़द की दाल है, कभी-कभी ये गैस भी बनाने लगती है, तो इसलिए हम यहाँ पर हींग डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच से कम हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और खड़ा हुआ मसाला भी हम डाल देंगे, थोड़ा सा दरदरा जो घर में कुटा हुआ है, धनिया, जीरा और लाल मिर्ची वाला, इसको भी हम डाल देंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें नमक नहीं ऐड करेंगे, नमक हम तभी डालेंगे जब हम फरे बनाना शुरू करेंगे, नहीं तो हमारी दाल बहुत गीली हो जाएगी, इसलिए हम नमक अभी नहीं ऐड करेंगे। तो इसको हमने मिक्स कर लिया है और अलग रख देते हैं। अब हम चावल का आटा ले लेंगे और गूँथ लेंगे इसको। एक कटोरी भर के हमने चावल का आटा ले लिया है और इसी चावल के आटे में हम थोड़ा सा नमक ले लेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, थोड़ा सा नमक हम डाल देंगे और हम इसको गूँथ लेंगे। गर्म पानी से हम इसको गूँथेंगे, ठंडे पानी से आपको आटा नहीं गूँथना है। अगर ठंडे पानी से आप आटा गूँथेंगी तो आपके फरे सही से नहीं बनेंगे, फट जाएंगे, इसलिए गर्म पानी करके ही आप आटे को गूँथिए। तो ये गर्म पानी से हम आटे को गूँथ लेंगे। बढ़िया सा आटा गूँथेंगे मुलायम, ताकि हमारे फरे अच्छे से बन जाए। जैसे हम रोटियाँ के लिए आटा गूँथते हैं, बिल्कुल उसी तरह से ये हम आटा तैयार करेंगे। तो आटा भी हमारा रेडी हो चुका है और आटे को हम रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको रख देंगे ताकि हमारा आटा बढ़िया से तैयार हो जाए। तो आटा गूँथने के बाद तुरंत फरे नहीं बनाएँगे हम, थोड़ी देर के लिए आटे को रखेंगे, पाँच से दस मिनट हम इसको रख देंगे ताकि हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाए। और दस मिनट के बाद हम दाल उठाएँगे और दाल में नमक पहले ऐड करेंगे क्योंकि अभी हमने नमक नहीं डाला था और अब हम फरे बनाने जा रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर नमक ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच के करीब हमने इसमें नमक ऐड कर लिया है और नमक को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और तुरंत हम फरे बनाने शुरू कर देंगे। नमक मिला करके दाल को नहीं रखेंगे। और अब हम थोड़ा सा आटा उठाएँगे और इसकी लोई बनाएँगे। जैसे हम लोई बनाते हैं, गोल गोल पेड़े बनाते हैं रोटी बनाने के लिए, बिल्कुल उसी क्रम से हमको छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेनी है। अगर चाहें तो आप हाथों में थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं या सूखा आटा भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा तेल लगा करके लोई बना रहे हैं। अभी हम ट्राई करेंगे, अगर ये हमारे जो फरे होंगे, अगर तेल की मदद से बनेंगे तो ठीक है, नहीं तो हम इसको सूखे आटे की मदद से ही बनाएँगे। वैसे आप सूखे आटे की मदद से भी इसको बना सकती हैं, बिना तेल, बिना रिफाइंड के, आप बिना घी के भी आप इस फरे को बना सकती हैं। ये बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। तो ये हमने लोइयाँ बना कर रख ली हैं और अब हम ले लेंगे सूखा आटा और सूखा आटा लगा लगा कर हम इसको बेल लेंगे, पूड़ी की तरह बेलेंगे, जैसे हम पूड़ियाँ बनाते हैं उसी तरह छोटी छोटी सी हम इसको बेलेंगे और बेलने के बाद हम इसमें दाल भर देंगे। तो ये बहुत अच्छे से बेल जाती है। आप अगर अच्छे से सूखा आटा लगा लेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा और अच्छे से बन भी जाएगा। अभी हम आपको दूसरी तरह से भी बताएँगे कि आप किस तरह से इसको बना सकते हैं। अगर आप बेल के नहीं बना पा रही हैं, बेल के आपकी रोटियाँ अच्छी नहीं बन रही हैं, तो हम आपको दूसरा तरीका भी बताएँगे। बस आप सभी लोग हमारी वीडियो पर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक भी कर देना, शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और इसी जो हमने पूड़ी के आकार की रोटी बनाकर रखी है, इसी के अंदर हम दाल भर लेंगे। एक चम्मच हम दाल इसमें भरेंगे और इसको हम बंद कर देंगे। जैसे कि हम गोभी के फरे बनाकर बंद करते हैं, उसी तरह से हम चावल के फरे भी ऐसे ही बंद कर देंगे और एक एक करके हम सारे फरे इसी तरह से बना लेंगे। और अगर आपसे इस तरह से बेल के नहीं बन रहे हैं तो आप ग्लास की मदद से भी बना सकती हैं। इसको ग्लास हो, कोई कटोरी हो या कोई किसी चीज़ का ढक्कन हो तो आप उसकी मदद से भी बना सकते हैं। पहले आप इसको गोल गोल बेल लीजिए और बेलने के बाद आप इसको ग्लास की मदद से गोल काट दीजिए तो ये आपका जो Fara बनेगा बहुत ही बढ़िया बनेगा, छोटा बनेगा और एक ही आकार का रहेगा, बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा भी नहीं होगा। तो आप ग्लास की मदद से भी आप इसको बना सकती हैं। इस तरह से दाल भरनी है और इसको आप बंद कर दें, चाहें तो आप खुले भी रखें, केवल इसको फोल्ड कर दें और ऐसे ही रखें, आप बंद ना करें तो भी फरे का कोई स्वाद ख़राब नहीं होगा। आप चाहें तो इसको खुला भी रख सकती हैं, बिना बंद के भी फरे बनते हैं और बहुत टेस्टी भी लगते हैं। तो आप देखिए सूखा आटा लगा करके ये बहुत जल्दी जल्दी से बिल जाती हैं और ग्लास की मदद से हम इसको काट लेते हैं तो हमारे ये जो फरे बनेंगे ये सारे एक ही साइज़ के बनेंगे, बराबर के बनेंगे। तो हम ये दबा दबा करके इसके फरे बनाकर रेडी कर लेंगे। तो लगभग हमने सारे फरे बनाकर तैयार कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो ये एक एक करके हमने सारे फरे बना लिए हैं और अब हम गैस की तरफ चलेंगे। भगोने में हम पानी रख देंगे, कम से कम डेढ़ डेढ़ लीटर पानी हम रखेंगे भगोने में। बड़ा भगोना हमें लेना है। और अगर आपके पास छलनी वाला कोई तसला है, इस तरह से इसमें छेद होते हैं, इसी तरह का छन्ना आपको लेना है और उसको आप ढक दीजिए। देखिए इसमें भाप निकलने शुरू हो गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे छलनी में ताकि हमारे फरे चिपके नहीं। तो हम इसमें थोड़ा सा घी लगा देंगे या आप रिफाइंड ऑयल भी लगा सकती हैं। और इसको लगा करके हम इसी के ऊपर रख देंगे, भगोने पर रख देंगे और एक एक करके जो भी हमारे फरे बने हुए हैं हम एक एक करके सभी इसके ऊपर रख देंगे। और ये फरे हम भाप से पकाएंगे। इसको पानी में भी पकाया जाता है, पानी में पकाने का भी तरीका दूसरा होता है, वो तरीका भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आगे हम आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाएंगे दोस्तों। तो इसको हम भाप में बना रहे हैं तो ये एक एक करके हम इसे छलनी पे रख देंगे और रखने के बाद हम इसके ऊपर से एक ढक्कन लगा देंगे। ऐसा ढक्कन हम लगाएंगे कि भाप हमारी बाहर ना आए, सारी भाप अंदर ही रहे। तो ये हमने ऊपर से एक ढक्कन लगा दिया है। पंद्रह मिनट तक हम इसको ऐसे ही ढका रख रहने देंगे, पकने देंगे, क्योंकि इसको पकने में टाइम लगेगा। और उसके बाद हम चाकू की मदद से टेस्ट करेंगे कि पका है कि नहीं पका है। तो आप लोग देख सकते हैं अभी थोड़ा थोड़ा सा ये चिपका हुआ है, चाकू में लगा हुआ है, तो इसलिए अभी थोड़ा सा हम इसको और पकाएंगे। थोड़ी देर हम इसको ढक देंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसको हटाएंगे ढक्कन को, तो देखेंगे कि हमारे सारे फरे बनकर रेडी हो चुके हैं। और अब हम ये सारे फरे उतार लेंगे और किसी दूसरी प्लेट में हम इनको रख देंगे। आप लोग देख सकते हैं कि ये सारे फरे हमारे पक चुके हैं, अभी ये बहुत गर्म हैं। और हम दूसरा बर्तन लेंगे और उसी में ये सारे फरे एक एक करके हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से Fara बनाना बहुत ही सरल है। चा, चावल के फरे बस थोड़ा सा इंतज़ाम करने में टाइम लगता है दोस्तों, और ये बनते बहुत जल्दी हैं।
और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इसको फ्राई भी कर सकते हैं। फ्राई करने के लिए आप कढ़ाई में तेल डाल दीजिए, सरसों दाने डाल दीजिए और जीरा डाल दीजिए, करी पत्ते डाल दीजिए और थोड़े से मसाले भी आप डाल सकती हैं। इस तरह से आप बनाइए और इसको दही के साथ खाइए, हरी चटनी के साथ खाइए या लाल चटनी के साथ भी आप इसको टमाटर की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं। करवा चौथ पे ख़ास ये रेसिपी बनाई जाती है। हमारे यहाँ तो इस रेसिपी को ज़रूर बनाते हैं। आपके यहाँ का पता नहीं क्या बनता है, लेकिन हमारे यहाँ करवा चौथ के दिन रात में ये रेसिपी ज़रूर बनती है दोस्तों। तो अगर आपके यहाँ बनती है तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इस तरह से बनाइए और आप भी खाइए, सबको खिलाइए। रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए।